नमस्कार, आप देख रहे हैं DB Live. नजर डालते हैं इस वक्त की बड़ी खबरों पर। पुंछ में आतंकियों ने फिर शुरू की फायरिंग। मिनी सचिवालय और एक घर से हो रही है गोलीबारी। एनकाउंटर में अब तक चार आतंकी ढेर, कई और आतंकियों के छिपे होने की आशंका। आप विधायक Amantullah Khan पर लटकी गिरफ्तारी की तलवार, साले की पत्नी का बयान दर्ज। डेढ़ साल में पांच बार शोषण का आरोप। संगरूर में पार्टी नेता पर नाबालिग से रेप की कोशिश का आरोप। Shahabuddin की रिहाई के बाद गरमाई बिहार की सियासत। Shahabuddin को लेकर आज राज्यपाल से मिलेंगे बीजेपी के नेता। सुशील कुमार मोदी का बयान, साथ साथ नहीं चल सकते सुशासन और Shahabuddin. कश्मीर में पत्थरबाजों पर गृहमंत्री सख्त, राजनाथ सिंह ने सुरक्षा बलों को दिए निर्देश। कहा, घाटी के युवाओं को उकसाने वालों के खिलाफ करे कड़ी कार्रवाई, सात दिन में दुरुस्त हो कश्मीर के हालात। समाजवादी पार्टी में शामिल नहीं हुए क्रिकेटर प्रवीण कुमार। प्रवीण के भाई का बयान, कहा, अखिलेश सरकार में स्पोर्ट्स प्रमोशन से जुड़े हैं प्रवीण। उत्तर कोरिया में पूर्वोत्तर में बाढ़ का कहर, बाढ़ में मरने वालों की संख्या हुई एक सौ तैंतीस, तीन सौ पचानवे लोगों के लापता होने की खबर। और स्विट्जरलैंड के वावरिंका बने U S open champion. Final में नंबर वन खिलाड़ी नोवाक जोकोविच से पहला सेट हारने के बाद चार सेटों में दी शिकस्त। तो ये थी इस वक्त की बड़ी खबरें। देखते रहिए DB Live, क्योंकि यहाँ है खबरें लगातार।